एशिया के कॉंटिनेंट में कौन-कौन से मिरेल पाय जाते हैं चाइना और इंडिया के अंदर आइरन ओर के बहुत सारी डिपोसिट्स हैं मतलब बहुत सारा आइरन ओर पाय जाता है एशिया के अंदर वर्ल्ड का 50% टीन प्रड्यूस होता है हमारा एशिया चाइना, मलेशिया और इंडोनेशिया वर्ल्ड के लीडिंग टीन प्रोड्यूसर्स हैं ठीक है और चाइना के अंदर लेड, एंटी मनी और टंग्स्टन भी प्रोड्यूस होता है और ये भी टॉप में ही रहते हैं कंट्रीज और मिडलिस कंट्रीज जैसे के सादी अरेबिया, इरान, इराग, कुएट ये सब वर्ल्ड के लीडिंग प्रोड्यूसर्स हैं यहाँ पे पेट्रोलियूम और नैच्रल कैस बहुत ज़्यादा पाये जाता है तो इसको ये एक्सपोर्ट भी करते हैं बहुत इसी से इनको पैसा मिलता है, इसी से इनकी कंट्री चलती है एशिया के अंदर मैंगनीज, बॉकसाइट, निकल, जिंक और कॉपर भी काफी पाये जाते हैं अब बात करते हैं यूरोप की यूरोप भी वर्ल्ड के अंदर आयरेन ओर बनाने में काफी इसका नूमबर आता है ये काफी टॉप टैन में आता है, ठीक है, तो लीडिंग प्रोड्यूसर्स है और कंट्री जिसमें बहुत सारा जो आयरेन ओर है ऐसी कौन सी कंट्री है, रश्या, यूक्रेइन, स्वीडन और फ्रांस और कॉपर, लीड, जिंक, मैंगनीज और निकल के डिबोजिट्स इस्टन यूरोप पे और रश्या में पाये गए है और जर्मनी की जो रूर वैली है, ये बहुत फेमस है और यहां पे वर्ल्ड की सबसे most populated industrial region कहा जाता है इसको एक्चुली में यूरोप का सबसे populated industrial region जो हो cold deposits के मामले में तो ये है पेट्रोलियम और नैच्रल गैस नॉर्थ सी में पाये जाते हैं नॉर्थ सी के फ्लोर्स में, मतलब नॉर्थ सी की गहराईयों में नीच्चे की तरफ काफी पाये जाते हैं और इसके उपर United Kingdom और Norway अपना हग जाते हैं ये कहतना है कि हमारा है और नॉर्थ अमेरिका की बात की जाये तो नॉर्थ अमेरिका में जो नॉर्थ अमेरिका का continent है उसमें जो Canadian region है Canada country वाला जो इलाका है जो देखो USA के अंदर Great Lakes है ठीक है तो USA के अंदर पांच Great Lakes है उसके उपर का Northern इलाका जो है वो फिर Applesian region और Mountain ranges जो है West में ये तीन zone है ये तीन major zone है जहाँ पे mineral deposits पाये गए हैं और जो Canadian shield region है आपको geography जब भी हो तो आप अपने लिए एक atlas लेके बैठो में ये सब ताकि पढ़ते पढ़ते आप देख सको कि कहां पर है तो Canadian shield region में iron ore, nickel, gold, uranium और copper mine किया जाता है और Alpacian region में काफी सारे gold deposits हैं coal deposits sorry ठीक है और western cordyleras में भी बहुत सारा copper, lead, zinc, gold और silver है ये सब जैसे gk की तरह है आपको याद रखना है बस इस memory का है पाए जाने वाले जो bituminous or soft coals है वो west virginia, west pennsylvania और ohio और kentucky के bordering areas है तो ये जितने भी हमने मैंने state बोले अभी तो ये सब के सब USA में है United States of America के सब states है अब South America की बात की जाए तो South America में high grade iron ore पाए जाता है Brazil के अंदर और Chile और Peru ये भी copper produce करने में काफी आगे है पॉलिविया में वर्ल्ड के काफी सारा वर्ल्ड का काफी सारा tin produce होता है वर्ल्ड का largest producer है tin का बाकि सारों के साथ में ये भी top 10 में आते हैं और South America के अंदर gold, silver, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica, platinum, asbestos, diamond ये भी बहुत सारा मिलता है और mineral oil कहां पी मिलता है मैक्सिको, वेनेजुवला, एरजेंडिना, चिले, पेरू और कोलंबिया में बॉक्साइट ये वो और है जिसमें से aluminum निकल सकता है तो ये South America के North Eastern parts में होता है और जमाइका में होता है दूसरा continent Africa, एफरिका भी mineral resources से भरा पड़ा है वर्ड का जो largest producer है, precious minerals जैसे के diamond, gold, silver, platinum ये सब सबसे ज़्यादा वर्ड में एफरिका में पाए जाते हैं और South Africa, Zare, Zimbabwe, ये तीनों countries के अंदर वर्ड का काफी सारा gold है ये लोग produce करते हैं और Whitwater Strand, जो region है, Johannesburg का South Africa के अंदर ही एक city है, बड़ी सी Johannesburg वहाँ पे Whitwater Strand, जो region है, वो दुनिया का सबसे बड़ा gold का source है यहाँ पे gold बहुत सारा मिलता है और पिछले 100 साल के अंदर जो दुनिया भर का 50% जो gold है, वो इन्ही mines में से आया है और दूसरे जो minerals है, वो है copper, iron ore, chromium, uranium और कोबाल्ट, ये भी यहाँ पे पाए जाते है बात करते हैं Australia की, Australia के अंदर भी काफी सारा minerals है और ये भी काफी सारा mineral में एक्सपोर्ट करते हैं, बहुत ही largest exporter है mineral के और world के leaders हैं, बॉक्साइट, iron ore, coal, gold, diamond, tin और nickel में तो इनके country में ये सब बहुत produce होता है, तो ये लोग इसको export भी करते हैं, produce भी करते हैं प्रोड्यूस करना क्या है, nature ने इनको दिया है, तो ये इसको find out करके इसको फिर export करते हैं Australia के अंदर काफी मात्रा में mangarines, copper, lead और zinc भी है, और काल गुरली और कुल गाड़ी जो areas है western Australia के, यहाँ पे भी सबसे बड़ी gold mines है Australia की सबसे बड़ी gold mines यहीं पे है, तो आपके अगर one one marks में question पूछा जाए तो इस सब आ सकता है इसके बाद देखते हैं के, okay, hold on just a second, हम लोग काफी पीछे आ गए, Africa हमने cover कर लिया, Australia cover कर लिया, अब बात आती है, Antarctic आगी, ठीक है so Antarctica में, काफी सारे geologists और geographers यह मानते हैं के उन्होंने खोज निकाला है, बहुत सारे mineral deposits यहाँ पे है, काफी सारी मात्रा में है mineral deposits और काफी सारा coal deposit भी यहाँ पे है, trans Antarctic mountains जो है वहाँ पे, और iron ore के deposits, prince Charles mountains of east Antarctica में पाये जाते है forecast किया गया है, मतलब भविश्वानी की गई है कि यहाँ पे होगा, gold, silver और oil भी यहाँ पे present है commercial quantities में मतलब कि इतना कि जितना आप उसे export करके business कर सको, और लेकिन जो mining अगर commercial reasons के वज़े से यहाँ पे की जाएगी तो उसको ban किया गया है कि यहाँ पे आप commercial business करने के नाम पे आप mining नहीं कर सकते हैं यहाँ उसको ban किया गया है खाली researchers यहाँ पे अपना mining कर सकते हैं ताकि वो कुछ answers find out करे, scientific questions के लिए कुछ answers find out करे इसके बात के वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे इंडिया के अंदर minerals है, कौन-कौन से minerals है, कहाँ फे कितने percentage में है, कौन से state में ज़्यादा है, कौन से कम है, वो सब ओके, सो यहाँ तक देखने लिए thank you so much लें, God bless you all, bye